Welcome back dear students. तो आज इससे पहले हम कई इंपॉर्टेंट टॉपिक कर चुके थे Microbes in Human Welfare के अंदर। आज हमारा लास्ट टॉपिक है इसके अंदर जो है माइक्रोब्स इन सीवेज ट्रीटमेंट। यानी कि आप देखते हैं आप आसपास की जो अलग अलग सीवेज की अगर हम देखते हैं तो कि डायरेक्टली जो है वो नदियों में जो कचरा है उसको डायरेक्टली बहा दिया जाता है, जो वेस्ट मटेरियल है उसको डायरेक्टली नदियों में अगर हम बात करें रिवर्स के अंदर बहा दिया जाता है, तालाबों में इस तरीके से डायरेक्टली बहा दिया जाता है। हालांकि आज क्या किया जाता है, इसके लिए नई टेक्नोलॉजी आ चुकी है। पहले डायरेक्टली ही बहा दिया जाता था, कोई ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं थी। तो उसके बाद में क्या किया गया, नए नए इस तरीके के तरीके डेवलप किए गए जिससे कि जो यानी कि जो बड़े बड़े आपके रिवर्स हुआ या फिर पॉन्ड्स हुआ, इस तरीके जो वाटर बॉडीज़ हैं, समुद्र हुआ, इनको साफ सुथरा रखा जाए। इस वजह से काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर की गई, यानी कि हम ये कहेंगे सीवेज ट्रीटमेंट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लानिंग की गई। तो इस तरीके से ये जो सीवेज ट्रीटमेंट है इसमें मोस्टली माइक्रोब्स यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म बैक्टीरिया जो होते हैं वही यहाँ पर मेनली सीवेज ट्रीटमेंट में ध्यान रखना आपको इंपॉर्टेंस हो बहुत ज़्यादा है उनका, यानी कि सीवेज ट्रीटमेंट के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा पार्टिसिपेट करते हैं। देखिए जैसे कि आपको ध्यान रखना है एन सी ई आर टी की यहाँ पर एक एक लाइन टू लाइन आपको ध्यान रखना है क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसको सीक्वेंस वाइज आपको को याद रखना पड़ेगा। नीट के अंदर यहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन पूछा जाता है इस चैप्टर में और काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक भी है, ध्यान रखना है आपको। देखिए, we know that large quantity of waste water are generated every day in cities and towns, यानी कि आप जानते हैं कि सिटीज में टाउन्स में लगातार कहीं ज़्यादा वेस्ट वाटर जो है वो जनरेट होता है हर दिन। A major component of this waste water is human excreta, यानी कि हम जो वेस्ट वाटर अगर हम बात करें तो हमारा एक्सक्रेशन हुआ, इसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा जो है वेस्ट वाटर होता है। इसकी अगर हम बात करें, this municipal waste water is also called sewage. और इस तरीके का जो वेस्ट वाटर होता है जिसमें हमारे घर के कई सारी चीज़ें होती है, घरेलू जो डोमेस्टिक सिस्टम्स के अंदर हम कई सारी चीज़ें जो रोज़ाना यूज़ करते हैं वो हमारा यहाँ पर होता है, जैसे कूड़ा कचरा वगैरह, इसमें सारी चीज़ें वो जाती हैं। तो इस तरीके के वाटर को हम क्या कहते हैं, सीवेज कहते हैं, ध्यान रखना आपको। It contains large amount of organic matter and microbes, इसमें कई ज़्यादा large amount of organic matter होता है और माइक्रोब्स होते हैं, कई सारा ऑर्गेनिक मैटर है और माइक्रोब्स होते हैं, ध्यान रखना आपको। Many of which are pathogenic, और ऐसे माइक्रोब्स इनमें से कई सारे ऐसे होते हैं जिनसे हमें बीमारियाँ होती है। तो इस वजह से ऐसे वाटर अगर हमें ज़्यादा इस तरीके का पानी, गंदा पानी इकट्ठा होगा कहीं पर तो उनसे बीमारियां भी फैलती है, ध्यान रखना है। तो कई सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं इनमें जो पैथोजेनिक होते हैं। Have you ever wondered where this huge quantity of sewage और urban waste water is disposed of daily? यानी कि यहाँ पर लिखा हुआ कि क्या आपको इसको देखकर आपको आश्चर्यचकित होते हैं आपकी किस तरीके का ये जो कहाँ पर जाता है ये पानी रोजाना। This can not be discharged into natural water bodies like rivers and streams directly, और इनको आज के ज़माने में डायरेक्टली डिस्पोज इसमें नहीं किया जाता, जैसे नदियाँ हुई या फिर पॉन्ड्स हुए, इस तरीके की वाटर बॉडीज में इसको डायरेक्टली डिस्पोज नहीं किया जाता है। पहले इसको सेक्वेंशियल हम ये कहें कि ट्रीटमेंट किया जाता है। उसके बाद में जब वाटर थोड़ा प्योर हो जाता है उसके बाद ही इनके अंदर डिस्पोज किया जाता है। तो देखिए आगे, hence sewage is treated in sewage treatment plants. तो इसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट प्लांट्स होते हैं जिनको हम एस टी पीज कहते हैं या सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स कहते हैं। To make it less polluting, जिससे कि ये कम से कम पोल्यूशन हो पाए इनमें। Treatment of waste water is done by the, इसकी कुछ इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है, ध्यान रखना आपको। ट्रीटमेंट हो, ये इस तरीके का आपका एक सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स का आपको डायग्राम दे रखा है। ये देखिए आप सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स आपको दे रखा है, जो सेकेंडरी ट्रीटमेंट का यहाँ पर डायग्राम दे रखा है। तो जो सीक्वेंस, यानी कि हम ये कहेंगे कि जो सीवेज ट्रीटमेंट होता है वो मोस्टली किन के द्वारा होता है, हेटेरोट्रोपिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा होता है। हेटेरोट्रोपिक का मतलब क्या है, ऐसे माइक्रोब्स, ऐसे बैक्टीरिया जो कि ऑटोट्रोपिक नहीं होते, यानी कि जो फूड के लिए दूसरों पर डिपेंड करते हैं, तो वो मोस्टली हेटेरोट्रोपिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो यहाँ पर करवाने का काम करते हैं। तो आपसे पहला क्वेश्चन यही पूछा जाता है नीट के अंदर कि बताइए मोस्टली कौन से ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं जो कि सीवेज ट्रीटमेंट में पार्टिसिपेट करते हैं। तो आपको ध्यान रखना है heterotrophic micro organism. Naturally present in the sewage, ये पूरी तरीके से नेचुरली पाए जाते हैं। This treatment is carried out in two stages, और सीवेज ट्रीटमेंट जो होता है वो दो तरीके से होता है। तो अभी एक बेसिक चीज थी, यहाँ से इंपॉर्टेंट ये पूरा टॉपिक ध्यान रखना है। इसमें एक एक चीज़ों को आपको फोकस करना है यहाँ पर एक एक पॉइंट पर, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है यहाँ से सारे। क्लियर, नीट में और ट्वेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में लगातार पूछे गए हैं। एक एक लाइन पर फोकस करना है यहाँ पर। दो ट्रीटमेंट होते हैं, दो स्टेजेस होती है, एक होता है प्राइमरी ट्रीटमेंट और होता एक होता है सेकेंडरी ट्रीटमेंट। तो पहले सबसे पहले आपको प्राइमरी ट्रीटमेंट के बारे में चीज़ें पता होना चाहिए। क्या मतलब है प्राइमरी ट्रीटमेंट का, तो देखिए this treatment steps basically involve physical removal, यानी कि यहाँ पर क्या किया जाता है, डायरेक्टली फिजिकली रिमूवल किया जाता है। Physical removal of particles large and small from the sewage through filtration and sedimentation. तो पहली प्रोसेस के अंदर दो चीजें आती है, एक तो फिल्ट्रेशन और एक सेडिमेंटेशन। फिल्ट्रेशन का मतलब क्या होता है, यानी कि जो ज्यादा बड़ा बड़ा कचरा है, हम ये कह सकते हैं कि जो पानी के अंदर काफ़ी बड़े बड़े कचरा होता है, जैसे पॉलीथीन वगैरह हुआ या ऐसी चीज़ें हुई जो पानी के साथ चली जाती है, ऊपर जो तैरती रहती है, उनको फिल्ट्रेशन के द्वारा फिल्टर करके उनको बाहर एक साइड कर दिया जाता है। तो यहाँ पर फिल्ट्रेशन किया जाता है। सेडिमेंटेशन में क्या किया जाता है, इस तरीके का सेडिमेंटेशन में जनरली क्या करते हैं, इस तरीके का गड्ढा कर देते हैं, एक इस तरीके से डीप हम ये कह सकते हैं कि गड्ढा कर दिया जाता है। तो उसमें से जो भारी भारी मटेरियल होता है वो क्या करेगा, इस तरीके से बहकर जाएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाता है, जमा हो जाता है। जिनमें वजन ज्यादा होता है वो मटेरियल नीचे जाके जमा हो जाता है। तो पहला होता है फिल्ट्रेशन, यानी कि जो ऊपर तैरता रहता है उसको ऊपर फिल्ट्रेशन के द्वारा हटा दिया जाता है। और जो नीचे अगर हम बात करेंगे सेडिमेंटेशन के अंदर क्या किया जाता है, इस तरीके से गड्ढा करके नीचे उनको इकट्ठा कर लिया जाता है। तो ये दो इंपॉर्टेंट चीजें आपको ध्यान रखनी है, यानी कि प्राइमरी ट्रीटमेंट पूरा का क्या है, फिजिकल में हम ये कह सकते हैं कि फिजिकल रिमूवल है, यानी कि हम फिजिकली इसको क्या करते हैं, रिमूव करते हैं। हालांकि आज कई सारी मेथड्स होती हैं जिनसे फिजिकली ऊपर ऊपर का कचरा जो है उसको हटा दिया जाता है, तो इसको हम क्या कहते हैं, फिल्ट्रेशन कहते हैं। और दूसरी प्रोसेस आती है सेडिमेंटेशन। तो देखिए इसके अंदर क्या करना है, this Are removed in stages. इसको स्टेजेस में रिमूव किया जाता है। जैसे पहले शुरुआत में क्या किया जाता है, initially floating debris is removed by sequential filtration. जो फ्लोटिंग यानी कि ऊपर की तरफ जो तैरने वाला कचरा रहता है उसकी हम बात कर रहे हैं। फ्लोटिंग डेब्रिज जो होता है उसको क्या कर दिया जाता है, लगातार फिल्ट्रेशन सीक्वेंशियल, एक से कई बार लगातार फिल्ट्रेट किया जाता है, फिल्ट्रेशन किया जाता है, जिससे कि जो ऊपर ऊपर वाला जो कचरा होता है वो उसको हटा दिया जाता है। तो सीक्वेंशियल फिल्ट्रेशन के द्वारा शुरुआत में फ्लोटिंग डेब्रिज को हटा दिया जाता है। Then the grit, grit की हम बात करें यानी कि ऐसे सोइल या स्मॉल पेबल्स जिनमें थोड़ा वजन है, तो ऐसे जिनमें वजन है, सोइल की हम बात करें या स्मॉल पेबल्स की हम बात करें जिनमें वजन है, ऐसी मटेरियल्स की हम बात करें और रिमूव्ड बाय सेडिमेंटेशन, उनसे उनको हम किससे हटा देते हैं, सेडिमेंटेशन प्रोसेस के थ्रू हटा देते हैं। तो ये आपको दो चीज़ें अच्छे से याद रखना है। पहली हम इसमें फिल्ट्रेशन करते हैं और दूसरी करते हैं सेडिमेंटेशन। फिल्ट्रेशन का मतलब है ऊपर ऊपर तैरने वाले कचरे को हटाना, और सेडिमेंटेशन के नीचे जो भारी जिसमें ज़्यादा वजन होता है उसको यहाँ पर इससे हटाया जाता है। तो ये ध्यान रखना है आपको, क्लियर। ये सेडिमेंटेशन है। All solid that settles forms the primary sludge. और उसके बाद में जब सेडिमेंटेशन में हम देखते हैं सारे के सारे सॉलिड मटेरियल्स जो एक जगह पर सेटल्स हो जाते हैं उनको हम क्या कहते हैं, प्राइमरी स्लज कहते हैं। अच्छे से ध्यान रखना है। तो सारे के सारे सॉलिड जो एक जगह जमा हो जाते हैं उनको हम प्राइमरी स्लज कहते हैं। And the supernatant forms the effluent. और जो ऊपर का मटेरियल होता है यानी कि जब हम फिल्ट्रेशन हो चुका है उसके बाद में सेडिमेंटेशन किया है तो उसके बाद जो नीचे जो सामान जमा हो गया है, सारे, सारे सॉलिड मटेरियल नीचे जमा हो गए, उनको हम क्या कहेंगे, प्राइमरी स्लज कहेंगे। और जो ऊपर तैरने वाला पार्ट रहेगा उसको हम क्या कहेंगे, उसको एफ्लुएंट कहेंगे। ये दो चीज अच्छे से याद रखना है, क्लियर। तो ऊपर वाले तैरने वाले पार्ट को एफ्लुएंट कहा जाता है और नीचे वाला जो पार्ट है उसको हम क्या कहते हैं, प्राइमरी स्लज कहते हैं। And the supernatant from the effluent, the effluent from the primary settling tank is taken for the secondary treatment. आप ध्यान रखना है क्योंकि ये ये वाला पार्ट तो है, इसको हटा दिया जाएगा इसमें से, और जो एफ्लुएंट वाला पार्ट है यानी कि क्योंकि हमें मेन किसको करना, वाटर को प्योर करना हमारा टारगेट है, तो इसमें जो एफ्लुएंट यानी कि जो ऊपर का पानी बचा हुआ है अब इसको क्या कर दिया जाएगा, यहाँ से निकाल के अब दूसरे सेकेंडरी ट्रीटमेंट के लिए यानी कि प्राइमरी टैंक से यहाँ पर आपको क्या कर दिया जाएगा, इसमें सेकेंडरी ट्रीटमेंट के लिए आगे भेज दिया जाएगा एफ्लुएंट वाले पार्ट को। तो पहले वाले प्राइमरी ट्रीटमेंट के अंदर हमने क्या देखा कि ये पूरी तरीके से फिजिकल रिमूवल है। इसमें दो चीजें आती हैं, एक आता है फिल्ट्रेशन और दूसरा आता है सेडिमेंटेशन। फिल्ट्रेशन के अंदर ऊपर उस वाले कचरे को हटाया जाता है जो ऊपर तैरता रहता है, तो ऊपर वाला जो तैरता हुआ कचरा रहता है उसको फिल्ट्रेशन लगातार सीक्वेंशियल फिल्ट्रेशन किया जाता है, उसको इससे हटा दिया जाता है। और वहीं अगर हम बात करें सेडिमेंटेशन में तो एक इस तरीके से गड्ढे की तरह किया जाता है और उसमें जो जो मटेरियल जिनमें वजन ज़्यादा होता है, जिनका मास ज़्यादा होता है, जैसे सोइल हुई, मिट्टी की हम बात करें, जो मेटल्स होती है कुछ तैर के आ जाती है वो हुई, या जिनमें भी वजन ज़्यादा होता है उसको नीचे ये इस तरीके से सेटल हो जाती है, उसको हम सेडिमेंटेशन कहते हैं। तो ये दो प्रोसेस होती है इसके अंदर। अब यहाँ से जो एफ्लुएंट बचता है यानी कि जो पानी बचता है उस पानी को अब सेकेंडरी ट्रीटमेंट के लिए भेज दिया जाता है। तो पहली प्रोसेस है। अब दूसरी प्रोसेस को देखिए आप, यानी कि सेकेंडरी ट्रीटमेंट आपको ध्यान रखना है। तो पहली प्रोसेस आपको समझ में आ गई, सेकेंडरी को देखना अच्छे से आपको। सेकेंडरी ट्रीटमेंट को ही हम क्या कहते हैं, बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट भी कहते हैं। देखो अभी तक आपने देखा कि प्राइमरी ट्रीटमेंट के अंदर कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म इन्वॉल्व नहीं थे, कोई भी आप जानते हैं कोई भी बैक्टीरिया वगैरह इन्वॉल्व नहीं हुए हैं। पर मेन जो सेकेंडरी ट्रीटमेंट है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसी वजह से इसको हम बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट भी कहते हैं, क्योंकि इसके अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म इन्वॉल्व होते हैं। ये पूरी तरीके से हम ये कहेंगे कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म की हेल्प से होता है, तो आपको ध्यान रखना है। देखिए यहाँ पर अगर इसकी हम बात करें तो the primary effluent is passed into large aeration tank. अब जो प्राइमरी हमने एफ्लुएंट लिया है, यहां से जो हमने प्राइमरी एफ्लुएंट लिया है उसको क्या करेंगे हम, बड़े बड़े टैंक में पास कर देते हैं। और इन टैंक के अंदर क्या होती है, एयर पास होती है, ऐसी इनके अंदर जगह रहती है जिनमें एयर पास हो सकती है। तो ध्यान रखना प्राइमरी से अब हम कहाँ पर कर देंगे, यानी कि प्राइमरी टैंक से इसको या हम ऐसे टैंक में, बड़े बड़े टैंक में करते हैं जहां पर एयर जो होती है पास हो सकती है। अच्छे से ध्यान रखना है। Where it is constantly agitated mechanically and air is pumped into it, जहां पर लगातार मशीन को चलाया जाता है, एजिटेशन की मशीन होती है इस तरीके की, घूमती रहती है वो, और उससे उसमें हम ये कहते हैं कि एयर जो होती है वो पास होती रहती है। तो बड़े बड़े टैंक होते हैं, क्लियर। यहाँ पर लगातार मशीनें जो होती है इस तरीके के एजिटेशन की मशीनें चलती रहती हैं, जिससे कि यहाँ पर एयर भी साथ में पास होती रहती है बड़े बड़े टैंक्स में। Where it is constantly agitated mechanically and air is pumped into it. This allows vigorous growth of useful aerobic micro organism. और इसकी वजह से इस पानी के अंदर अब क्या होने लग जाते हैं, जो एरोबिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि एयर की प्रेजेंस में रहते हैं, एरोबिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म वो बहुत तेजी से ग्रो होने लग जाते हैं। तो ध्यान रखना, पहले क्या किया है, वाटर को बड़े बड़े टैंक में पास किया है, उन टैंक के अंदर क्या है, आ, उन टैंक में एयर भी पास हो सकती है। इस तरीके से सिस्टम बनाया गया है कि लगातार एयर को पास किया गया है, जिससे कि जो एरोबिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है पानी के अंदर वो और तेजी से ग्रो हो जाए। तो देखिए इस pump into it, this allows vigorous growth of useful aerobic micro organism. Aerobic मतलब कि जो आ, हम ये कह रहे हैं कि एयर के प्रेजेंस में जो ज़्यादा से ज़्यादा रहते हैं उनकी हम बात करें, aerobic micro organism into flocs. और इसकी वजह से ये सारे के सारे एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं। Masses of bacteria associated with fungal filament to form mesh like structure. इसकी वजह से क्या होंगे, सारे के सारे जो बैक्टीरिया होंगे वो क्या हो जाएंगे, फंगस के साथ में इस तरीके से ग्रुप में डिवाइड हो, एक जगह पे इकट्ठे हो जाते हैं। और इस पार्ट को हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं फ्लॉक्स। ध्यान रखना आपको। तो फ्लॉक्स जो है वो एरोबिक ट्रीटमेंट में बना है, ध्यान रखना पहले वाले में। तो फ्लॉक्स किसे कहा जाता है, जब कई सारे बैक्टीरिया जो हैं, यानी कि हम उन बैक्टीरिया की बात करें जो कैसे एरोबिक बैक्टीरिया जो है वो फंगस के साथ में जुड़े हुए रहते हैं, एक जाल की तरह इकट्ठे हो जाते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, फ्लॉक्स कहते हैं। Clear. While growing this microbes consume the major part of the organic matter. अब क्योंकि ये माइक्रोब्स यहाँ पर रह रहे हैं तो लगातार क्या करेंगे, यानी कि जो ऑर्गेनिक मैटर आया है, जो खराब खराब यहाँ पर हम ये कहेंगे कि जो पानी है उसमें कई सारी चीज़ें जो खराब पदार्थ आया है, ऑर्गेनिक मैटर आया है, उसको क्या करता जाएगा, लगातार ये खाने का काम करेंगे। क्लियर। तो उसका यूज करते जाते हैं लगातार। इस वजह से हम ये कहेंगे कि देखिए while growing this microbes consume the major part of the organic matter in the effluent, और इसका मैक्सिमम पार्ट जो है वो खा लेते हैं, यूज कर लेते हैं। This significantly reduce the B O D, और इस तरीके से ये बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड यानी कि बी ओ डी को घटा देते हैं, क्योंकि ये पानी को लगातार क्या करने का काम कर रहे हैं, प्योर करने का काम कर रहे हैं, ध्यान रखना। This significantly reduces the B O D, biochemical oxygen demand of the effluent. B O D का मतलब क्या आपको अच्छे से समझना है। B O D refers to the amount of the oxygen that would be consumed if all the organic matter in one liter of water were oxidized by the bacteria. तो ध्यान रखना B O D का सिंपल सा मतलब क्या है कि एक लीटर पानी के अंदर कितना ऑक्सीजन जो है बैक्टीरिया वहां पर कंज्यूम कर रहे हैं, ध्यान रखना। तो the amount of oxygen that would be consumed, जो ऑक्सीजन यूज की जाती है if all the organic matter in one litre of water were oxidized by bacteria, यानी कि जितना भी उसको खाने में ऑक्सीडाइज करने में एक लीटर पानी के अंदर बैक्टीरिया कितनी अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन को यूज कर रहे हैं उसको हम क्या कहते हैं, बी ओ डी कहते हैं, ध्यान रखना अच्छे से। तो बी ओ डी डायरेक्टली क्या बताता है, वाटर के पोल्यूशन को मेजर करने का काम करता है कि ये वाटर जो है वो पोल्यूशन है, पोल्यूटेड वाटर है या नहीं है, ध्यान रखना है। The sewage water is treated till the B O D is reduced, यानी कि जहां तक इसको ट्रीट किया जाता है लगातार जब तक कि बी ओ डी जो है वो कम से कम ना हो जाए, क्योंकि जब तक जितना ज़्यादा बी ओ डी यूज होगा हम वैसा कहेंगे कि उतना ज़्यादा बैक्टीरिया उसको ऑर्गेनिक मैटर को खाने का काम कर रहे हैं। तो धीरे धीरे एक ऑर्गेनिक मैटर जो होगा ऐसी लिमिट होगी कि खत्म होता जाएगा, यानी कि खत्म होता जाएगा तो हम ये कहेंगे कि जो पोल्यूशन है वाटर के अंदर ऑर्गेनिक मैटर जो है वो खत्म होता जा रहा है। और ऐसे में जब मिनिमम से मिनिमम बी ओ डी हो जाएगा, जब बिल्कुल कम कम हो जाएगा, उस समय तक यहाँ पर हम ये कहेंगे कि इसको ट्रीट किया जाएगा, एरेशन टैंक के अंदर रखा जाएगा। क्लियर। तो the B O D test measures the rate of uptake of oxygen by microorganism in a sample of water and thus indirectly B O D is measure of the organic matter present in the water. The greater B O D of waste water, more is the polluting potential. तो सिंपल सी बात है कि जितना ज़्यादा B O D होगा इसका, यानी कि बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड की वैल्यू जितनी आएगी उतना ही ज़्यादा यहाँ पर क्या होगा, हम ये कहेंगे कि पोल्यूशन है उतना। जैसे जैसे कम होने लगेगा B O D, हम ये कहेंगे कि वाटर का पोल्यूशन जो है अब कम हो चुका है। क्लियर। तो ये आपको ध्यान रखना चीज़ें। अब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर देखना है, तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया सारी चीज़ें। एक एक चीज़ ध्यान रखना, बी ओ डी काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक। तो इसको बिल्कुल नजरअंदाज नहीं करना। अब इसके बाद देखिए, once the B O D of sewage और वाटर is reduced significantly, जैसे जैसे धीरे धीरे क्या होने लगता है, कम होता है, एक तरीके से कम होने लगता है। The effluent is then passed into settling tank. तो सबसे पहले हमने प्राइमरी के अंदर पास किया था, यानी कि प्राइमरी ट्रीटमेंट में हमने देखा, उसके बाद सेकेंडरी ट्रीटमेंट में हमने क्या देखा, सेकेंडरी ट्रीटमेंट के अंदर हमने देखा कि यहाँ पर क्या किया है, उसमें हमने डायरेक्टली एरेशन टैंक के अंदर पास कर दिया था और जब तक बी ओ डी रिड्यूस नहीं हुआ है तब तक उसको हमने इस तरीके से वहीं पर रखा। उसके बाद में हम क्या करते हैं, सेटलिंग टैंक में इसको पास करते हैं। तो इसका जो इफ्लुएंट है उसको हम अब सेटलिंग टैंक में पास कर देते हैं क्योंकि अब पोल्यूशन कम हो चुका है थोड़ा। तो यहाँ पर सेटलिंग टैंक में क्या मिलता है हमें, where the bacterial flocs are allowed to sediment. यहाँ पे बैक्टीरिया फ्लोक्स को क्या कर दिया जाता है, गड्ढा कर दिया जाता है थोड़ा सा, और जो बैक्टीरिया का फ्लोक्स है उसको यहाँ पर इकट्ठा करवा करवा दिया जाता है। यानी कि जो बैक्टीरिया का फ्लोक्स है, बैक्टीरिया का फंगस के साथ में जो एसोसिएशन है उसको यहाँ पर एक साथ इकट्ठा कर लिया जाता है। क्लियर। तो this sediments, ध्यान रखना इसको, flocs are allowed to sediment, this sediment are called activated sludge. इसको हम क्या कहते हैं, एक्टिवेटेड स्लज कहते हैं। उसको हम एरोबिक स्लज कह रहे थे, ध्यान रखना, पहले वाले को प्राइमरी स्लज कहा था, फिर एरोबिक हमने देखा, और यहाँ पर इसको हम क्या कहते हैं, एक्टिवेटेड स्लज कहते हैं। तो आपसे ध्यान रखना, एक्टिवेटेड स्लज के अंदर क्या होता है, जो बैक्टीरिया है उनका फ्लॉक्स जो है उसको सेडिमेंट किया जाता है, उसको हम क्या कहते हैं, एक्टिवेटेड स्लज कहते हैं। A small part of the activated sludge is pumped back into the aeration tank to serve as the inoculum. इसका थोड़ा सा पार्ट जो है इस एक्टिवेटेड स्लज का वापस से हम ये कहेंगे कि उसके अंदर ही एक्टिवेटेड स्लज के अंदर डाल देते हैं। Small part of activated sludge is pumped back into the aeration tank, वापस उसी एरेशन टैंक के अंदर डाल दिया जाता है ताकि वो लगातार क्या होता जाए, इस तरीके से वो और ग्रोथ करें और उस तरीके से बी ओ डी को लगातार कम करते जाएं। ठीक, तो बी ओ डी के मेजरमेंट के लिए उसको वापस उसमें थोड़ा सा पार्ट डाल दिया जाता है उसका। The remaining major part of the sludge is pumped into large tank, और इसका जो मैक्सिमम पार्ट है, रिमेनिंग पार्ट है, उसको बड़े बड़े टैंक में पास कर दिया जाता है, जिसको हम कहते हैं अनएरोबिक स्लज डाइजेस्टर। ध्यान रखना है, मेजर पार्ट इसका पंप कर दिया जाता है अनएरोबिक स्लज डाइजेस्टर्स के अंदर। यहाँ पर क्या किया जाता है, here other kinds of bacteria जैसे which grow anaerobically digest the bacteria and the fungi in the sludge. तो यहाँ पर ये क्या करते हैं, क्योंकि अनएरोबिक स्लज डाइजेस्टर है तो यहाँ पर अनएरोबिकली बैक्टीरिया होते हैं जो कि ऐसी कंडीशन में ग्रो करते हैं जहां पर एयर नहीं पाई जाती है। तो वो क्या रहते हैं, यहाँ पर क्या करेंगे, ऐसे बैक्टीरिया को खा जाते हैं जो एरोबिक थे, तो इस इस वाले बैक्टीरिया को सारे के सारे खा जाते हैं। ध्यान रखना, here other kinds of bacteria which grow anaerobically digest the bacteria and the fungi of the sludge. तो इस स्लज के सारे के एरोबिकल बैक्टीरिया जो थे उनको खा जाते हैं वो, ध्यान रखना, क्योंकि अनएरोबिक में वो ग्रो कर सकते हैं ऐसी कंडीशन में। तो ऐसे इस तरीके से ही किया जाता है। During this digestion bacteria produces a mixture of gases, और इस डाइजेशन के दौरान बैक्टीरिया जो है कई सारे मिक्सचर ऑफ गैसेस को प्रोड्यूस करते हैं, जैसे कि मीथेन हुआ, हाइड्रोजन सल्फाइड हुआ और कार्बन डाइऑक्साइड हुआ। ये इंपॉर्टेंट गैसेस हैं। तो कौन कौन सी, एक तो मीथेन हुआ सी एच फोर, उसके बाद में एच टू एस यानी कि हाइड्रोजन सल्फाइड और एक कार्बन डाइऑक्साइड। इन तीन गैसेस को ध्यान रखना है। This gases form biogas, और यही बाद में बायोगैस का फॉर्मेशन करती है, and can be used as source of energy as inflammable, क्योंकि ये जलने वाली गैसेस होती हैं, इस वजह से सोर्स ऑफ एनर्जी के फॉर्म में यूज की जा सकती है। The Effluent from the secondary treatment plant is generally released into natural water bodies like rivers and streams and aerial views of such plants is shown. तो आपको ध्यान रखना है, ये सारी चीज़ें आपने देखी। अब यहाँ पर इसको शॉर्ट में एक बार समझ लीजिए आप, अभी तक क्या देखा है आपने, यानी कि जो हम अगर सीवेज ट्रीटमेंट की बात करें तो सीवेज ट्रीटमेंट जनरली दो तरीके के होते हैं, एक प्राइमरी सीवेज ट्रीटमेंट होता है और एक सेकेंडरी सीवेज ट्रीटमेंट होता है। प्राइमरी सीवेज ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें तो सिंपल सा मतलब है कि फिजिकल रिमूवल होता है। फिजिकल रिमूवल में दो प्रोसेस होती है, एक होती है फिल्ट्रेशन जिसमें सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन किया जाता है, उसमें केवल फ्लोटिंग डेब्रिस जो ऊपर तैरने हुआ वाला कचरा होता है उसको हटाया जाता है, जबकि दूसरी होती है सेडिमेंटेशन, उसके अंदर जिनमें भारी भारी वजन होता है उनको हटाया जाता है। इस तरीके से हम कहते हैं कि इस तरीके से इन दो चीज़ें यहाँ पर की जाती है, एक की जाती है सेक्वेंशियल फिल्ट्रेशन और दूसरी प्रोसेस की जाती है यहाँ पर सेडिमेंटेशन। जब फाइनली सेडिमेंटेशन के बाद में जो यानी कि यहाँ पर जो जमा हो चुका, अब इसमें जो जो ऊपर वाला पानी जिसको हम एफ्लुएंट कहते हैं जो बच जाता है उसको क्या कर दिया जाता है, सेकेंडरी ट्रीटमेंट के लिए बहा दिया जाता है, सेकेंडरी ट्रीटमेंट के लिए पास कर दिया जाता है, ध्यान रखना। अब अभी जो पहला ट्रीटमेंट था वो केवल क्या था, फिजिकल रिमूवल था, यहाँ पर कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म इन्वॉल्व नहीं थे। पर जो सेकेंडरी ट्रीटमेंट होता है उसको हम बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट भी कहते हैं। इसका रीजन ये है क्योंकि यहाँ पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म पूरी तरीके से इन्वॉल्व होते हैं। ओके, अब देखो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जो शुरुआत में क्या किया जाता है कि जो प्राइमरी ट्रीटमेंट से जो हमें ने एफ्लुएंट लिया है, जो पानी लिया है, उसको क्या किया जाता है, बड़े बड़े टैंक के अंदर पास किया जाता है। और शुरुआत के जो टैंक होते हैं कैसे होते हैं, एरेशन टैंक होते हैं, जिनमें जो एयर होती है वो पास हो सकती है। क्लियर। तो वहाँ पर एरेशन टैंक के अंदर पास कर दिया जाता है। एरेशन टैंक के अंदर क्या होता है, जो लगातार यहाँ पर जो यानी कि बैक्टीरिया वगैरह होता है, जो एरोबिक बैक्टीरिया होते हैं जो ग्रो करते हैं वो लगातार बहुत तेज़ी से ग्रो करने लग जाते हैं और इस वजह से उन टैंक के अंदर जो बैक्टीरिया और फंजाई होती है उनका एक जाल बन जाता है और है उसको हम फ्लॉक्स कहते हैं। क्लियर। अब इस फ्लॉक्स को क्या किया जाता है, यहाँ पर लगातार ग्रो करने दिया जाता है और इस तरीके से इनको अगले टैंक में अनएरोबिक टैंक के अंदर पास कर दिया जाता है। ध्यान रखना है, तो इसको लगातार ग्रो करने दिया जाता है और यहाँ पर आपको बी ओ डी को मेजर किया जाता है कि बायोलॉजिकल केमिकल डिमांड जो है वो कितनी यहाँ पर रिड्यूस हो रही है। जब तक ये बी ओ डी जो है ना कम से कम ना हो जाए, रिड्यूस ना हो जाए, तब तक इसको लगातार इस ट्रीटमेंट को किया जाता है और फाइनली जब बी ओ डी रिड्यूस हो जाता है तो इसको आगे भेज दिया जाता है। वहीं पर इसका थोड़ा सा पार्ट जो है वो वापस स्टार्टिंग में वहीं पर भेज दिया जाता है। ध्यान रखना है। अगर हम बात करें इसकी बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड की, तो ये जब फाइनली डिक्रीज होने लग जाती है तो बड़े बड़े जो सेटलिंग टैंक होते हैं उनके अंदर क्या किया जाता है, इस फ्लॉक्स को सेडिमेंट कर दिया जाता है। यानी कि पहले क्या किया जाता है, बड़े बड़े जो सेटलिंग टैंक होते हैं उनमें इसको पास किया जाता है इस एरोबिक वाले पार्ट को। और इसके बाद में क्या होता है, जो सारे हमारे बैक्टीरिया फंजाई का जो फ्लॉक्स था उसको वहाँ पर सेडिमेंट कर दिया जाता है, एक जगह इकट्ठा कर दिया जाता है, ध्यान रखना है। और इस तरीके से जब ये फाइनली इकट्ठे हो जाते हैं तो इसको हम क्या कहते हैं, एक्टिवेटेड स्लज कहते हैं। अच्छे से याद रखना, इसको हम क्या कहते हैं, एक्टिवेटेड स्लज कहते हैं। अब इसका छोटा पार्ट, थोड़ा सा पार्ट जो होता है वापस उसमें लार्ज एरेशन टैंक के अंदर पास कर दिया जाता है। और इस तरीके से जब फाइनली ये एक्टिवेटेड स्लज होता है इसको हम क्या कर देते हैं, लार्ज बड़े बड़े टैंक में कर देते हैं जो अनएरोबिक टैंक होते हैं, जहाँ पर एयर पास नहीं होती है। और इस वजह से वहाँ पर जो अनएरोबिक बैक्टीरिया होते हैं वो इन बैक्टीरिया को खा जाते हैं, इन फंजाई बैक्टीरिया को खा जाते हैं। और इस तरीके से वो कई सारी गैसेस का प्रोडक्शन करते हैं, जैसे मीथेन हुआ, हाइड्रोजन सल्फाइड हुआ, सी ओ टू हुआ, जो बायोगैस होती है, अगर हम बात करें तो ये बायोगैस होती है। और इस तरीके से क्या करती है, फाइनली ये गैसेस निकलती है। और जो मोस्टली जो हमारा सीवेज होता है वो ट्रीट हो चुका होता है, इतने मैक्सिमम जो इनकी इम्प्योरिटीज़ जो है, जो पोल्यूशन है वो ख़त्म हो चुका होता है। और ऐसे में हमारा पानी जो है वो काफ़ी हद तक हम ये कह सकते हैं कि पूरी तरीके से आ, अच्छा खासा आ, शुद्ध हो चुका होता है, प्योर हो चुका होता है। और ऐसे में हम इसको डायरेक्टली अब क्या किया जाता है, नदियों में और इस तरीके से बड़े बड़े जो वाटर बॉडीज़ होती है इनके अंदर डायरेक्टली पास कर दिया जाता है। क्लियर? तो ये शॉर्ट में हमने देखा सारी चीज़ों को। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें ध्यान रखना, ये एक सीवेज प्लांट का एक एरियल व्यू दे रखा है, ऊपर से फोटो फोटो इसकी इमेज ली गई है, ये एरियल व्यू दे रखा है सीवेज प्लांट का। अब यहाँ पर एक दो चीज़ें जो याद करने वाली चीज़ें हैं यहाँ पर। This methodology has been practised for more than a century now. तो लगभग सौ साल से ज़्यादा इसको हो गए, सौ सालों से लगभग इसका यूज़ किया जा रहा है, उससे पहले इसका यूज़ नहीं किया जाता था। In almost all the other parts of the world till date no man made technology has been able to rival the microbial treatment of sewage. तो इससे बेटर टेक्नोलॉजी आज तक नहीं बन पाई है और शायद बन भी नहीं पाएगी, सबसे बेस्ट टेक्निक माना जाता है इसको। You are aware that due to increasing urbanisation, जैसे जैसे अर्बनाइजेशन इंक्रीज हो रहा है, हम ये कहेंगे यानी कि जैसे जैसे शहरीकरण हो रहा है, sewage is being produced in much larger quantities than ever before. तो यहाँ पर ज़्यादा पोल्यूशन जो है हो रहा है, पानी ज़्यादा दूषित हो रहा है। However, the number of sewage treatment plants has not increased enough to treat such large quantities. परंतु जितनी संख्या में पॉपुलेशन बढ़ रही है, शहरीकरण हो रहा है, अर्बनाइजेशन हो रहा है, उतनी आ, संख्या में यहाँ पर सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट जो है वो डेवलप नहीं हो रहे हैं। तो इससे कई सारी बीमारियां भी होती जा रही है। So the untreated sewage is often discharge directly into rivers. इस वजह से नदियों में बिना ट्रीट किए हुए ही पानी को बहा दिया जाता है, जिसकी वजह से कई सारी बीमारियां होने लग जाती है, वाटर बर्न डिसीज होने लगती है। The Ministry of Environmental and Forest has initiated Ganga Action Plan. अगर हम इंडिया की बात करें तो जो Ministry of environmental and forest, जिसको एम ई एफ कहते हैं शॉर्ट में, एम ई एफ यानी कि ministry of environmental and forest, इन्होंने गंगा एक्शन प्लान और यमुना एक्शन प्लान की शुरुआत की, जिससे कि मोस्टली जो रिवर्स है, बड़ी बड़ी रिवर्स है हमारे देश की, उनको बचाया जाए। Clear from pollution. Under this plants it is propose to build a large number of sewage treatment plants so that only treated sewage may be discharge in the rivers. A visit to a sewage treatment plant situated in any place near you would have very interesting and educating experience. तो ज़रूर आप देखें जाकर जहाँ जहाँ पर आपके पास में सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट हो। तो ये सारा टॉपिक था इसमें किस तरीके से सीवेज जो होते हैं उसका किस तरीके से ट्रीटमेंट किया जाता है, यानी कि एक सीवेज है उसका ट्रीटमेंट किस प्रकार से किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स था, ध्यान रखना, आपसे पूछा जाता है एग्जाम के अंदर। तो नीट के अंदर हुआ, यहाँ से क्वेश्चन आता ही है, चाहे आपका ट्वेल्थ के अंदर हुआ, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये पार्ट है, अच्छे से आपको समझना है और इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन आपसे एक बार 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 एक बार वीडियोस आप अच्छे से देखेंगे तो सारी चीज़ आपको समझ में आ जाएगी। ओके।